नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. और आज के इस वीडियो में मैं आपके एक क्वेश्चन का आंसर देने वाली हूँ। वैसे तो ये क्वेश्चन जिसने भी लिखा है बहुत डिटेल तरीके से लिखा है, लेकिन इस सवाल को बहुत से लोगों ने अलग-अलग तरीक़ों से मुझसे पूछा है, तो मैं इसका आंसर देने वाली हूँ एटलीस्ट दो तीन तरीक़ों से, ताकि आपको ये बात क्लियरली समझ में आ जाए। तो क्वेश्चन कुछ इस तरह से है। दीदी, ट्विन फ्लेम जर्नी कभी किसी Soulmate को अट्रैक्ट करती है क्या? हम्म I love my DM, जैसा उनके लिए फील होता है वैसा किसी के लिए नहीं होता। किसी के लिए इनर वर्क करने का मन हुआ तो, तो इस लेवल तक हर्ट या प्यार फील नहीं हुआ। But there is a guy I feel immense attraction towards him, he loves me but I don't. बस attraction बहुत अलग है, अच्छा है। उससे बात करके I started feeling guilty, plus अपनी जर्नी पर डाउट होने लगता है। Is he my soulmate, what should I do? Guilt होता है attraction फील होने पर भी। ट्विन फ्लेम जर्नी कभी किसी Soulmate को अट्रैक्ट करती है क्या? ऑफ कोर्स करती है। और सोलमेट्स भी दो तरह के होते हैं, एक गुड सोलमेट्स होते हैं, एक बैड सोलमेट्स होते हैं। और अगर गुड और बैड की तरफ हम ना भी जाएं तो हम इसे ऐसे समझ सकते हैं कि कुछ सोलमेट्स ऐसे होते हैं जो आपको तंग करते हैं या आपको थोड़ा उनके साथ वैसा एकदम पॉजिटिव रिलेशनशिप हमेशा नहीं होता। कुछ ऐसे होते हैं जो आपको बहुत सपोर्ट करते हैं, हमेशा आपको सपोर्ट करते रहते हैं, चाहे कुछ भी हो जाए, कोई भी दिक्कत आए, कोई भी प्रॉब्लम आए, वो कुछ इस तरह के लोग होंगे जो हमेशा आपका साथ निभाएंगे। और कुछ ऐसे होते हैं जो सिर्फ आपको डीमोरलाइज करते हैं, नेगेटिव करते हैं, आपके किसी भी एंडेवर में या आपके अंदर ऊपर से नीचे तक सिर्फ कमियां ढूंढते हैं और उन कमियों को सुन के आपकी जो एनर्जी है वो डाउन हो जाती है। आप बुरा फील करने लगते हो अपने आप को लेकर, अपने ड्रीम्स को लेके, अपनी लाइफ को लेके, हर चीज़ को लेके। और क्योंकि मैंने देखा है कि बहुत से लोग जो ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं या जो चैनलिंग्स भी सुनते हैं या इनर वर्क भी कर रहे हैं, शुरू शुरू में काफ़ी वक्त तक, शुरू शुरू का मतलब जो इनिशियल फेज़ होता है, जब चीज़ें इतनी समझ नहीं आई होती शुरू शुरू में, तो कई लोग इसको सिर्फ और सिर्फ रोमांटिक जर्नी की तरह देखते हैं और उसकी वजह से ही उनकी लाइफ में बहुत डिलेज होते हैं और वो शायद समझ ही नहीं पाते हैं कि ट्विन फ्लेम जर्नी का असली पर्पस, असली महत्व क्या है। क्या वो केवल डेटिंग करने के लिए, रोमांस करने के लिए, रिलेशनशिप में जाने के लिए, attraction के लिए, शादी के लिए ही ट्विन फ्लेम जर्नी में है, या किस लिए उनका ट्विन फ्लेम जर्नी में आने का क्या पर्पस है? तो वो अगर तो मिशन वर्क के लिए आए हैं और वाकई में ट्विन फ्लेम्स और स्टार सीड्स हैं, तो कुछ समय तक वो भी हर चीज़ को रोमांटिक ग्लासेस के साथ ही देखेंगे।
तो ऑफ कोर्स सोलमेट्स आते हैं। सोलमेट्स शब्द को समझना बड़ा ज़रूरी है। Soulmate या Soulmate शब्द को कई लोग मिसअंडरस्टैंड भी करते हैं और ऐसा भी हो सकता है कि जिसे आप अपना Soulmate समझ रहे हो कहीं वो आपका Karmic ना हो। तो शुरू शुरू में कई रिलेशनशिप्स में ऐसा देखा गया है कि कार्मिक्स की एनर्जी बहुत पॉजिटिव अपलिफ्टिंग होती है और ऐसा लगता है कि यही वो व्यक्ति है जिसे आपका सदियों से इंतज़ार था, लेकिन कुछ समय के बाद फिर लगने लगता है कि नहीं, ये मेरी बहुत बड़ी भूल थी, ऐसा तो कुछ भी नहीं है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि कहीं जिनको आप अपना Soulmate समझ रहे हो आपका Karmic ना हो। और personal session आपको इसमें लेना चाहिए मेरे ख्याल से तो, जबकि मैं इस क्वेश्चन को इसलिए भी आंसर कर रही हूँ क्योंकि ये काफ़ी सारे लोगों का सवाल है, ये सिर्फ एक व्यक्ति का नहीं है। क्योंकि कई बार ऐसा भी होता है कि इनर वर्क करते करते लोगों को ये रियलाइज़ हो जाता है कि जिस व्यक्ति को मैं अपना ट्विन फ्लेम समझ रही हूँ या समझ रहा हूँ वो तो मेरा ट्विन फ्लेम है ही नहीं, वो तो फॉल्स ट्विन फ्लेम है। जितने भी आपने सवाल पूछे हैं इससे ये पता चलता है कि अभी आपका इनर वर्क इतना स्ट्रांग नहीं है। जो भी व्यक्ति ये सवाल पूछता है ये कोई जजमेंट नहीं है, ये ऑनेस्टी है। अगर आपको इस वक्त ऑनेस्टी के साथ कोई जवाब नहीं देगा तो आप आगे बहुत टाइम वेस्ट कर सकते हो, इसका डर है टाइम वेस्ट होने का। और कई दफ़े तो ऐसा भी होता है कि लगता है यार इतना टाइम वेस्ट कर दिया किसी इंसान के पीछे, बाद में लगता है कि यार एक्चुअली में मैंने बहुत कुछ सीख लिया है तो चलो इसे भी माफ़ कर देते हैं। लेकिन जानबूझ के टाइम वेस्ट करना भी सही बात नहीं है जब आपको पता है कि यहाँ से आपको कुछ नहीं मिलने वाला। तो I love my DM जैसा उनके लिए फील होता है वैसा किसी के लिए फील नहीं होता। ये फॉल्स ट्विंस के लिए भी फील होता है। फॉल्स ट्विन को देख के भी कभी कभी लगता है रिलेशनशिप इतने लंबे चल जाते हैं लोगों के, चार साल, पाँच साल, सात साल, आठ साल, डेकेड्स, उनको भी देख के कई लोगों को यही लगता होता है कि यार यही मेरा सब कुछ है और बहुत हर्ट भी करता है ये व्यक्ति, फिर भी बहुत प्यार है। प्यार आपको हमेशा तब तब हर्ट करेगा जब जब आपके अंदर अटैचमेंट यानी कि मोह होगा। अगर आपके अंदर मोह नहीं है, अगर आपको लगता है कि लोग लोग क्या मतलब आपको तो कितने लोगों से प्यार हो सकता है, बचपन से आप नोटिस करना शुरू कीजिए, एक उम्र आती है जब लोगों को क्रश होने शुरू होते हैं, तो जब वो क्रश वाली स्टेज आती है तो उस वक्त भी लगता है प्यार है, इन्फैचुएशन को देख के भी लगता है प्यार है, किसी से मिलके लगता है ये मेरा ट्विन फ्लेम है। तो इसकी पुष्टि कैसे होती है? इसकी पुष्टि या तो किसी बहुत अथॉरिटी वाले बंदे के थ्रू हो सकती है जिससे आप सवाल पूछ सकते हो, personal session ले सकते हो। अदरवाइज आपको खुद उतनी अथॉरिटी लानी पड़ेगी। कई बार क्या होता है कि जिसमें अथॉरिटी होती है सब्जेक्ट को लेके, उसकी बात को लोग बड़ा पर्सनली भी ले लेते हैं। मेरे साथ भी होता है, मैं लोगों को बताती हूँ कि यार ऐसा नहीं है, वो व्यक्ति अभी आपका ट्विन फ्लेम नहीं है, या वो पोटेंशियल ट्विन फ्लेम है, या आप अभी उस पर ध्यान मत दीजिए, आप अपने काम पे ध्यान दीजिए या अपनी लाइफ पे ध्यान दीजिए। आप इतने ऑब्सेस्ड हो चुके हो कि अभी आपको कुछ और दिखाई सुनाई नहीं दे रहा, आपको समझ नहीं आ रहा, आप एक दीवाने बन चुके हो। और इंसानों का दीवाना क्या बनना दोस्तों, इंसान तो एक तो टेम्प्ररी होती है उसकी आइडेंटिटी और दूसरा इंसान में बहुत कमियाँ होती हैं। तो शुरू शुरू में जब नया नया attraction होता है तो इस क्वेश्चन को मैं इसलिए भी आंसर कर रही हूँ क्योंकि इसमें बड़े करेक्ट वर्ड्स यूज़ किए हैं attraction. तो ये जो attraction है ना, ये हार्मोनल भी होता है, ये सेक्सुअल भी होता है, ये फिजिकल भी होता है और अधिकतर केसेस में ये सेक्सुअल और फिजिकल ही होता है क्योंकि वो attraction है, ठीक है। और जब आपको किसी से प्यार होता है, जब आपको सोल टू सोल कनेक्शन होता है, attraction में और कनेक्शन में बहुत फ़र्क है। तो जैसा आपको आपके DM के लिए फील होता है वैसा किसी के लिए भी फील नहीं होता, किसी की बातों का इस तरह से असर नहीं होता। तो इस क्वेश्चन से मुझे ये क्लैरिटी ये नहीं हो रही है कि क्या आप इस व्यक्ति जिसको आप अपना DM कहते हो इसके साथ रिलेशनशिप में हो, क्योंकि अगर आप रिलेशनशिप में हो तो फिर तो आपको किसी और की तरफ नहीं देखना चाहिए। और रिलेशनशिप का मतलब मेरा है कमिटमेंट से, कि अगर आपने किसी को कमिट कर दिया कि हाँ मैं तुम्हारे साथ ही जीवन बिताऊंगा या बिताऊंगी, तो आप उनकी तरफ ही ज़्यादा ध्यान दीजिए, किसी और की तरफ आपको ध्यान नहीं देना चाहिए क्योंकि वो फिर डिसलॉयल्टी के अंडर आ जाती है। लेकिन मान लीजिए अगर आप सेपरेशन फेज़ में आपकी बातचीत भी नहीं हो रही है और आप अपना इनर वर्क कर रहे हो और उस टाइम पे आपको दूसरे लोग मिलते हैं जो आपको बहुत अच्छे लगते हैं, बहुत आपको लगता है आपके लिए सही हैं, ये तो मेरे DM से बहुत डिफरेंट हैं। क्योंकि कई दफ़ा हम जिनको DM कहते हैं वो डिवाइन मैस्कुलिन नहीं होते, वो डिस्टॉर्टेड मैस्कुलिन होते हैं। कई बार हम किसी को देखते हैं और बोलते हैं ओ हो हो ये तो प्रेम, त्याग, प्रतीक्षा, पेशेंस, हर तरह के गुणों से संपन्न, ये हर चीज़ की एक मूर्ति है, ये परफेक्शन की मूर्ति है, यही वो व्यक्ति है जो मुझे चाहिए, इसी व्यक्ति से मुझे प्रेम है। जब हम ऐसा सोचने लगते हैं तो हमें कई बार उस वक्त पता भी नहीं होता कि परफेक्शन का मतलब क्या है और परफेक्शन क्या चीज़ है और परफेक्शन से होता क्या है और क्या वाकई में कोई इतना परफेक्ट होता है। चलो उनको तो आप परफेक्ट समझ के बिल्कुल ऑब्सेस्ड हो गए हो, लेकिन वो आपको उस नज़र से नहीं देख रहे हैं। उनको तो लग रहा है यार ये क्या मेरे पीछे एक साइको पड़ गई है या पड़ गया है, सारा टाइम मेरे पीछे लट्टू होके घूमती रहती है या घूमता रहता है, ना इसके पास कोई काम है, ना कोई एफर्ट करती है या करता है, कोई गोल भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, ना कोई करियर में इंटरेस्ट है, बस जब मैं फ़ोन करूँ तो अवेलेबल हो जाता है या हो जाती है। फिर कई दफ़े ये भी होता है कि ऐसे लोग आप जैसे इनोसेंट लोगों को यूज़ कर लेते हैं, यूज़ करके डिस्कार्ड कर देते हैं और अपना रास्ता नाप लेते हैं, और आप पीछे से उनको अपना twin flame, twin flame, divine masculine, divine feminine, sacred masculine, sacred feminine, इस तरह के एकदम भारी भरकम शब्दों से आप उनको नवाज देते हो। और आप ये भी नहीं सोचते हो कि ये शब्द हर किसी के लिए नहीं बने हुए। क्या आपने उस व्यक्ति में डिविनिटी देखी है? क्या आपके अंदर डिविनिटी पूरी तरीके से आ गई है? अभी आपके अंदर भी नहीं आई है तो उनके अंदर कैसे आ सकती है? क्योंकि ट्विन फ्लेम जर्नी में आपको जो भी लोग मिलते हैं वो आपके मिरर होते हैं, जो आपको हर्ट करते हैं वो आपको स्ट्रांग बना रहे हैं। काफ़ी ऐसे लोग मैं देखती हूँ जो कभी भी किसी को कॉन्फिडेंस नहीं दे सकते, कभी भी किसी का साथ नहीं दे सकते। अगर साथ भी देते हैं तो पूरा टाइम डीमोरलाइज करते रहते हैं, नेगेटिव करते रहते हैं, ताने मारते रहते हैं, कमियाँ निकालते रहते हैं।
तो ऐसे लोगों का साथ रहना भी ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपको ऐसे लोगों की बातों से बहुत दुख पहुंच रहा है, बहुत ठेस पहुंच रही है, तो इसके पीछे कोई रीज़न है। इसके पीछे रीज़न है कि आपको अभी और इनर वर्क करना है और उस इनर वर्क से आपका बहुत बड़ा फ़ायदा होने वाला है। भगवान चाहते हैं या यूनिवर्स चाहती है, यूनिवर्सल एनर्जीज, आपके मास्टर्स, आपके सेक्रेड गाइड्स जो हैं, आपके स्पिरिट गाइड्स, वो चाहते हैं कि अब आप और ऊपर उठो। तो वो और ऊपर आप इतनी आसानी से नहीं उठोगे। वो लोग जब आपको ताने मारेंगे या आपके अंदर कमियां निकालेंगे या आपके अपने ही जब आपको बहुत हर्ट करेंगे, तो आपके अंदर एक शक्ति आनी चाहिए कि नहीं, मैं अपने साथ ये नहीं होने दूंगी या होने दूंगा, मैं आगे बढ़ती रहूंगी या बढ़ता रहूंगा। अच्छा, ट्विन फ्लेम्स के साथ ये भी होता है कि वो अपने घर वालों को या अपने दोस्तों को या किसी भी कॉन्फिडेंटे को जाके बता देते, यार मैं तो ट्विन फ्लेम हूँ और मेरा तो ट्विन फ्लेम जर्नी चल रही है, मेरा तो एक्सपीरियंस है, ये बंदा या बंदी मेरी ट्विन फ्लेम है, बस। उसके बाद लोग आपका मजाक उड़ाने लग जाते हैं, अपने ही घर के लोग कहने लग जाते हैं कि आप बहकी बहकी बातें करता है या करती है। It's not gender specific, right? तो वो भी नहीं करना चाहिए, हर बात भी नहीं बतानी चाहिए, लेकिन आप ठोकर खा के ही सीखोगे। जब आपको पता चल जाएगा कि यार ये A B C D X Y Z जो भी है, ये सिर्फ मुझे नेगेटिव करते हैं, ये मुझसे प्रेम नहीं करते, या ये मुझे सिर्फ यूज़ करते हैं। ये किसी भी सिचुएशन में अप्लाई हो सकता है। ये जो क्वेश्चन है, इसको अगर ध्यान से देखा जाए तो इनर वर्क की नज़र से ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही वंडरफुल क्वेश्चन पूछा है, बहुत ऑनेस्टी के साथ पूछा है। मुझे ऑनेस्ट क्वेश्चंस भी बहुत पसंद है, इसीलिए मुझे ऑनेस्ट आंसर देना पसंद है, क्योंकि जो ऑनेस्टली सब कुछ बता देते हैं तो वो लोग दूसरों की ऑनेस्टी को भी अप्रिशिएट करते हैं, वरना उनको ये लगता रहता है यार ये तो मुझे जज कर रहे हैं, ये तो मुझे पर्सनल वो कर रहे हैं, क्योंकि ये तो बहुत लोगों का सवाल है, तो इसमें जजमेंट कैसी? ये तो सोशल वर्क है, ये तो चैरिटी आप कर रहे हो कि यार आपने ऐसा सवाल पूछा जिससे इतने लोगों का भला हो जाए। हो सकता है आपका ना हो, कई बार ऐसे भी होता है कि आपको लगे अरे मेरा तो इससे कोई फायदा ही नहीं हुआ, लेकिन चलो ना जाने कितनों का हो गया। पर अगर इतने सारों का हो रहा है तो कभी ना कभी आपका भी फायदा होगा। अब पहला तो क्वेश्चन है कि Soulmate हो सकता है या नहीं हो सकता है। राधा कृष्णा को आप देख लीजिए, वो दोनों एक दूसरे के ट्विन फ्लेम्स थे। इनफैक्ट वो दोनों ही राधा और कृष्णा ट्विन फ्लेम गुरुज भी हैं। तो उन लोगों ने एक दूसरे से बहुत सच्चा प्यार किया, लेकिन कृष्ण को अपनी राजगद्दी संभालनी थी, अपना राजपाट संभालना था, और राधा एक सिंपल फैमिली से थी, वो ऑब्वियसली अपनी लाइफ में वापस चली गई। ऐसा भी कई लोग कहते हैं कि शादी क्यों नहीं करी उन लोगों ने, तो पहली बात तो वो बहुत छोटे थे, और आप समझिए श्री कृष्ण की जो मेंटालिटी थी उस वक्त कैसी रही होगी। एक तो कंस ने इतने सालों से माता पिता को कैद करके रखा हुआ है, अचानक से इस बात का उनको खुलासा होता है, फिर वो कंस को मारते हैं, है ना, कंस जबकि उनका मामा होता है, फिर अपने नाना को छुड़ाते हैं, अपने माता पिता को छुड़ाते हैं, इतनी सारी चीजें एकदम से कृष्ण के ऊपर आ जाती हैं, और फिर पता चलता है मैं तो राजकुमार हूँ। एक ग्वाला था अभी थोड़े दिनों पहले तक, अब मैं राजकुमार हूँ और आगे जाके मुझे राजा बनना है। तो एकदम से ये इतना सब कुछ हो गया, तो फिर शादी के बारे में, रिलेशनशिप के बारे में क्या सोचोगे? और अभी तो वो छोटे बच्चे थे इतने, और राधा उनसे बड़ी भी थी थोड़ी सी एज में, ये भी कहानियों में पता चलता है। कहानियाँ बहुत तरीके तरीके से बताई गई हैं, क्योंकि ये एक सिंबॉलिज्म भी है। सिंबॉलिज्म का मतलब ये होता है कि कहानी के द्वारा आपको बात समझाई जा रही है। तो बिल्कुल हो सकते हैं। और बहुत से लोगों ने मुझे बताया कि उन्होंने ट्विन फ्लेम जर्नी जब स्टार्ट की थी तो किसी व्यक्ति विशेष के लिए की थी, लेकिन आगे जाके उनको जैसे जैसे वो पॉजिटिव होते गए, उनकी एनर्जी बेहतर होती गई, उनकी लाइफ बहुत बदल गई, वो मिशन ओरिएंटेड भी हो गए, तो उनको एक बहुत ही पॉजिटिव बंदा या बंदी मिल गई और उनके साथ उन्हें बहुत नेचुरल फील होने लग गया और उन्होंने डिसाइड किया कि भाई हम इनके साथ जाएंगे, क्योंकि ट्विन फ्लेम या तो मैरिड है या ट्विन फ्लेम अभी कुछ करना नहीं चाहता, वो कहता है या कहती है कि मुझे मुझसे बात ही मत करो, ब्लॉक कर दिया है। अब आपने उन्हें फ़ोन किए, मैसेज किए। और अब तो मैं इस ट्विन फ्लेम शब्द को भी एक्सप्लेन करना चाहती हूँ, मैंने काफ़ी दफ़े एक्सप्लेन किया है, बट मुझे पता है कि बहुत से twin flame gurus, teachers, healers हैं जो बिल्कुल ही इनकरेक्ट इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, क्योंकि वो ट्विन फ्लेम को एक रोमांटिक कॉन्सेप्ट बना देते हैं और ऐसा भी कहने लग जाते हैं कि अगर कोई आपका ट्विन फ्लेम है ना तो आपका यूनियन उससे तभी होगा जब आप फिजिकली एक दूसरे के साथ होगे। ऐसा भी बिल्कुल नहीं होता। कई दफे ट्विन फ्लेम्स तो आपको सो कॉल्ड, जिसको आप समझ रहे हो सपोज ट्विन फ्लेम, वो तो आपको मिलते ही सिर्फ इसलिए ताकि आप इनर वर्क करो, क्योंकि आप तो वैसे इनर वर्क करते ही नहीं हो। आप इतने माया में फंसे हुए होते हो, संसारिक माया में, इल्यूजन्स में, सोसाइटी की बातों में, घर परिवार के धक्कों में, रोमांस में जो फिल्मों में दिखाया है, एकदम लो लेवल के लव में आप होते हो, लो फ्रीक्वेंसी लव बोलते हो उसे, लस्ट में फंसे हुए होते हो, तो आप इनर वर्क के बारे में सोचते ही नहीं हो। फिर जब कोई ट्विन फ्लेम वाली फीलिंग आती है, कोई आपसे टकरता है और आपको बहुत बुरी तरीके से आपको रिजेक्शन मिलता है या आपका दिल टूट जाता है या आपका इंसानियत से भरोसा उठ जाता है, तो आपको कुछ समझ नहीं आता। फिर आपकी डार्क नाइट होती है, डार्क नाइट भी बहुत दिनों तक चलती है, इसलिए डार्क नाइट का चलना भी बहुत ज़रूरी है। गलत तो कुछ भी नहीं है ट्विन फ्लेम जर्नी में, कुछ भी नहीं। ये ट्विन फ्लेम असेंशन जर्नी है, शुरू से लेके एंड तक खरा सोना है। जो इसमें घुस गया और जिसको ये समझ आ गया उसकी लाइफ सेट है। दोस्तों, ट्विन फ्लेम जर्नी में आने का एक सबसे बड़ा रीज़न ये भी है कि आपको अपने पर्पस, यानी कि आपकी जो लाइफ का पर्पस है, आपका मिशन है, उसको पता करना है वो क्या है। तो उस मिशन को, उस पर्पस को पता करने के लिए भी कई बारी दो लोगों को एक दूसरे से मिलवाया जाता है, ताकि आप अपना कनेक्शन के थ्रू, एक सोल कनेक्शन के थ्रू, इस डीप कनेक्शन के थ्रू, इस रियल कनेक्शन के थ्रू आप दोनों व्यक्ति ये जान पाओ कि आपका यहाँ पे रीज़न क्या है, पर्पस क्या है इस पृथ्वी पे आने का। और एक बार वो पर्पस पता चल जाता है ना, तो फिर आप उस कनेक्शन को बहुत वैल्यू भी करते हो और सारी की सारी नेगेटिविटी चली जाती है और एक हारमोनी का माहौल बन जाता है, क्योंकि आपके मन में उस व्यक्ति के लिए ग्रैटिट्यूड होता है कि इनसे ना मिलते तो कभी इनर वर्क नहीं करते, इनसे ना मिलते तो इंस्पिरेशन नहीं मिलती, क्योंकि वो व्यक्ति इतना अच्छा अच्छा कर रहा होता है, अच्छी अच्छी चीज़ें कर रही होती है कि आपको उनसे प्यार तो होता है। कई दफ़े सेपरेशन भी इसी वजह से होता है, क्योंकि वो व्यक्ति सोचता है कि यार ये तो बहुत ही मतलब ही इस इंसान का तो कोई लाइफ में कोई गोल नहीं है, कुछ नहीं है।
तो मैं ऐसे व्यक्ति के पीछे नहीं पड़ सकता या पड़ सकती है। कई दफ़े इस वजह से भी सेपरेशन हो जाता है। तो एक व्यक्ति को लगता है कि दूसरा कितना इंस्पायरिंग है, फिर वो उससे इंस्पिरेशन लेके आगे बढ़ता है, ठीक है। अब जब वो आगे बढ़ जाता है तो वो इतना आगे बढ़ जाता है कि दूसरा जिसने उसे पीछे छोड़ दिया होता है वो हैरान हो जाता है, तो उसकी वजह से फिर वो और आगे बढ़ता है। तो ऐसे करते करते वो दोनों एक दूसरे को इंस्पिरेशन देते रहते हैं, वो कनेक्शन कभी टूटता ही नहीं है। एक लॉन्ग सेपरेशन ज़रूर होता है, उसके बाद वापस भी आ जाते हैं, उसके बाद समझ जाते हैं कि हाँ इस व्यक्ति के साथ मेरा ऐसा ही कनेक्शन है और शायद ये हमेशा रहेगा। तो ऐसे केस में भी क्या करती है यूनिवर्स, आपको वॉक इन दे देती है या आपको Soulmate दे देती है, या आपको कोई ऐसा व्यक्ति मिल जाता है जो ऐसा लगता है कि बस आपके लिए ही बना है, आपके लिए इस दुनिया में आया। तो इसको अगर रोमांटिकली देखोगे तो बहुत लिमिटेड हो जाएंगी लाइफ की ऑप्शंस और बहुत लिमिटेड तरह के लोग मिलेंगे आपको और बहुत लिमिटेड चीज़ें आप करोगे। और जैसे ही आप रोमांस हटा दोगे तो आपको इतने तरह तरह के भिन्न भिन्न प्रकार के लोग मिलेंगे, इतने अच्छे अच्छे लोग मिलेंगे, उनसे आप इतना कुछ सीख सकोगे और वो आपको बैलेंस रखेंगे। मतलब जो चीज़ आप शायद वैसे ना कर पाओ क्योंकि आपके घर का माहौल इतना पॉजिटिव ना हो या आपके आस पड़ोस का माहौल इतना पॉजिटिव ना हो, बट उन लोगों की एनर्जी इतनी पॉजिटिव होगी कि आपको लगेगा ओके अगर ये कर सकते हैं तो फिर मैं भी कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। तो सोल कनेक्शन का ये भी पर्पस होता है। तो अब नेक्स्ट आता है इमेंस attraction फील हो रहा है Soulmate के लिए। तो जैसा कि मैंने कहा अभी तो आपको ये भी नहीं पता कि Soulmate है या Karmic है, Karmic भी हो सकता है या हो सकती है। और दूसरी बात यह कि प्यार भी नहीं है, आप सीधा कह रहे हो। अगर प्यार नहीं है और सिर्फ attraction है तो फिर ये क्या है? ये तो अब आपको सोचना पड़ेगा ना। मैं अपने शब्दों से हर बात नहीं बोलना चाहती, नहीं तो लोग कहेंगे जज कर रही है, है ना। जजमेंट को बहुत ही नेगेटिव वर्ड बना दिया है। हर आदमी आजकल ये कहता है दे जज मी, दे जज मी, दे जज मी। अरे अगर आप जज ही नहीं करोगे तो आप चीज़ का डिमार्केशन कैसे करोगे कि यह आपके लिए है या ये आपके लिए नहीं है। ट्विन फ्लेम असेंशन जर्नी का मतलब है एक ऐसा व्यक्ति जिसके अंदर डबल एनर्जी है, बहुत डेवलप्ड है, पर वो जानबूझ के इस तरीके से बनाई गई है, इस तरीके से उसको क्रिएट किया गया क्रिएटर ने, गॉड ने, कि वो अपनी असेंशन जर्नी पूरी करे। क्योंकि जब आप धरती पे आते हो तो ये रूल है, चाहे कोई गॉड पैदा होता है या कोई भी पावरफुल व्यक्ति, ये रूल है कि आप यहाँ पे आके सब कुछ भूल जाते हो। कुछ कुछ लोग ही ऐसे धरती पे जिनको सब कुछ याद रहता है, वरना वो जो याद करने की एक प्रोसेस होती है उसके उसके थ्रू गुजरना पड़ता है। यानी कि आपको पहले बचपन में जब आप बेबी होते हो आपको सब पता होता है, आपकी कुंडलिनी भी जागृत होती है, आपके सारे चक्रास अलाइंड होते हैं, आप बहुत पावरफुल सोल होते हो। आपसे तो पालने में भी अगर आप हो गए ना, माँ के पेट में भी या पालने में भी, और कोई नेगेटिविटी होगी, कोई नेगेटिव एनर्जी, कोई डीमन होगा, वो आपसे दूर रहेगा। आप में इतनी शक्ति होगी, आप बहुत कुछ कर सकते हो उस टाइम। बट जानबूझ के ये पृथ्वी है, यहाँ पे सबके लिए कॉमन रूल्स बनाए गए हैं और सबको उन रूल्स को फॉलो भी करना होता है। तो यहाँ पे आके सारी स्मृति चली जाती है।
और फिर बाय स्क्रैच आपको स्टार्ट करना पड़ता है। और वो बहुत इंटेलिजेंट लोग होते हैं जो ट्विन फ्लेम्स होते हैं या दिव्यांश होते हैं, स्टार सीड्स होते हैं, क्योंकि वो इतनी आसानी से इस धरती की माया से अट्रैक्ट नहीं होते। होते तो हैं कुछ टाइम तक, वो भी लिम्बो स्टेट में रहते हैं और तभी उनको समझ में आता है कि ये सब झूठ है, ये सब झूठ है, ये छलावा है, ये बहुत बड़ा इल्यूजन है, मुझे इस इल्यूजन में नहीं रहना। तो कई दफ़े मुझे लगता है कि ये जो इमेंस अट्रैक्शन होता है ना, ये भी एक बहुत बड़ा इल्यूजन होता है, ताकि आप हमेशा डिस्ट्रैक्टेड रहो और अपने सही पाथ पे ना चलो। तो पहले तो आप डिसाइड करो कि आपको इस Soulmate से चाहिए क्या, आपको इसके साथ शादी करनी है, रिलेशनशिप करना है, आपका ऑलरेडी रिलेशनशिप चल रहा है या रिलेशनशिप चल सकता है, आपके जो इनर वर्क वाली जर्नी है उसका क्या सीन है, आप जिनको डिवाइन मैस्कुलिन कह रहे हो या ट्विन फ्लेम कह रहे हो उनका क्या सीन है, सारी चीज़ों को ध्यान में रख के प्रैक्टिकल होके आपको डिसीजन लेना है। क्योंकि ऐसा भी हो सकता है जो नया व्यक्ति है ये ज़्यादा अच्छा हो, ये सबसे अच्छा हो, ठीक है, क्योंकि आपको ये देखना है कि आपके लिए कौन सही है और कौन नहीं। ये बात बोलते हुए बहुत सारे हीलर्स और कोचेस हिचकेंगे, मुझे पता है, क्योंकि उन्होंने ही सपना दिया है सबको, रोमांस का सपना, साथ होने का सपना, डिवाइन काउंटर पार्ट का सपना। डिवाइन काउंटर पार्ट लक्ष्मी और विष्णु है, मान लीजिए, मान लीजिए क्या वो हैं ही, वो धरती पे आते हैं राम और सीता बनके। राम और सीता की उनको लाइफ ही इसलिए मिली है ताकि वो यहाँ पे आके मिशन वर्क कर सकें, तो इसलिए उनके पास कुछ कुछ शक्तियाँ होती हैं और कुछ कुछ नहीं होती है। फिर over a period of time वो शक्तियों को डेवलप करते हैं। उन शक्तियों को डेवलप करने का सबसे बड़ा रीज़न होता है एक रिस्पॉन्सिबिलिटी, जो कि पहले राम को सीता की थी। तो सीता और राम को दोनों को भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी कंबाइंड होती है कि रावण का संहार होना चाहिए, रावण मरना चाहिए, पर उनको ऐसे पता थोड़े ना होता है कि हाँ हम तो रावण को मारने आए हैं, तो फिर उन्हें फ़र्क क्या पड़ेगा, वो करेंगे क्यों ये सब। तो इसीलिए श्री राम को भी एक सर्टन अमाउंट की स्मृति ही मिली थी, ठीक है। और ये भी कहा जाता है कि सीता उनसे पहले असेंड हो गई थी। वो जब राक्षस राज रावण के वाटिका में थी, अशोक वाटिका में, वो वहीं पे असेंड हो गई थी। वो बहुत पावरफुल थी, रावण उनसे डरता था और रावण उनको पहले तो, अ, डराता था शुरू शुरू में, और जब पता चल गया कि नहीं नहीं यहाँ तो मेरी साथ कुछ हो जाएगा, और मंदोदरी ने, जो कि रावण की खुद की वाइफ है, मंदोदरी ने भी रावण को बहुत धिक्कारा, बहुत बेइज्जत किया, कहा कि तू कैसा बेशरम इंसान है, कैसी हरकतें कर रहा है, इतनी अच्छी वो देवी है, वो तुझे, तू डिस्ट्रॉय हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा, मत कर। इवन उसकी माँ ने भी समझाया, बेटा अब तू रहने दे, रिटर्न कर दे। बट उसकी ईगो इतनी हर्ट हो चुकी थी, वो बिल्कुल नशे में धुत था उस वक्त, ईगो के नशे में, उसने किसी की नहीं सुनी और वही हुआ जो होना था। लेकिन वो जा जा के सीता जी को तरह तरह से समझाता था, कभी इमोशनल ब्लैकमेल करता था, कभी सीते कहता था बड़े प्यार से, सीते तुम्हें मुझमें क्या कमी नजर आती है। कभी उनको डराता था कि तुम्हारे पति को मार दूंगा, वो वनवासी क्या कर लेगा। बहुत सारे उसने तरीके हथकंडे अपनाए, बट वो नहीं कर पाया। और फाइनली तब तक श्री राम वहां पहुंच गए। तो अब तो उसकी और कहते हैं ना बेइज्जती होने लग गई। उसको लगने लगा कि यार एक इंसान से, एक मानव से मेरी बेइज्जती हो जाएगी। जिस भी आदमी में ईगो होती है ना, चाहे वो गलत भी क्यों ना हो, उसको बेइज्जती का बड़ा डर लगता है। उसको लगता है यार हमारी तो बेइज्जती हो जाएगी, तो वो और गलत काम करते रहते हैं, करते रहते हैं, करते रहते हैं, इतने गलत काम कर देते हैं कि वो खुद ही अपनी सारे गलत कामों की वजह से फंस जाते हैं बहुत बुरी तरीके से। फिर उनको कोई नहीं बचा सकता। आजकल के ज़माने में भी होता है, लोग सिर्फ अपनी ईगो मसाज करने के लिए सही इंसान को सरेंडर नहीं करते। देखिए प्यार में इतनी ताकत है, अगर आपको अपनी गलती समझ में आ गई तो आप प्यार से किसी के आगे झुक जाओ, बोल दो हाँ ठीक है मैंने गलती कर दी, मैं अपनी गलती मानता हूँ या मानती हूँ, तुम्हारी बात सही है। तुमने अगर प्यार से उस आदमी को जीत लिया, प्यार से भी तुम किसी का दिल जीत सकते हो, पर लोग प्यार से दिल जीतना जानते ही नहीं, क्योंकि वो खुद से प्यार करते ही नहीं। जो खुद से प्यार करता है वही इतना समझदार होता है कि किसका दिल प्यार से जीतना है और किसका नहीं, किससे दूर रहना है, किसकी बातों को ध्यान नहीं देना, किसको नज़रअंदाज करना है, कौन मेरा हितकारी है और कौन मेरा दुश्मन है, उसको पता होता है। और फिर वो दुश्मन और दोस्त के खेल से भी बहुत ऊपर निकल जाता है, एक टाइम ऐसा आ जाता है, ठीक है। तो is he my soulmate, what should I do and guilt होता है। देखो कुछ कुछ चीज़ों को तो आपको लाइफ में ना इंजॉय भी करना आना चाहिए। अगर आप कहीं जा रहे हो, आपको कोई अट्रैक्टिव इंसान मिला, आपने उससे बातचीत करी तो ठीक है, अच्छा लगा, टाइम पास हुआ, थोड़ा इंजॉय करा। अब आप उसके लिए ऑब्सेस्ड हो जाओ, दीवाने हो जाओ, तो वो भी अच्छा नहीं है। तो हमें इस ऑब्सेशन से निकलना है, इस दीवानेपन से निकलना है और प्रैक्टिकल बनना है। जब आप प्रैक्टिकल इंसान बन जाओगे और इनर वर्क पे ध्यान दोगे, अपने ऊपर ध्यान दोगे, तो आपको सारे के सारे सवाल आसानी से समझ में आ जाएंगे। और आप हो सकता है बिना रीडिंग लिए, बिना कुछ किए भी आप आगे बढ़ पाओगे। तो रीडिंग तो एक ऐसी चीज़ है कि जिसको बहुत डीप डिज़ायर होती है कि यार मुझे बात करनी है इस हीलर से, इस थेरेपिस्ट से। हो सकता है इनसे एक घंटा अपनी पर्सनल मन की बात करके, अपनी सारी चीज़ें क्लियरली बता के एक घंटा डेढ़ घंटा जितना भी टाइम मिलता है, तो मुझे एक डायरेक्ट आंसर मिलेगा। अभी तो हम कलेक्टिव के लिए वर्क कर रहे हैं, अभी तो हम सबके लिए काम कर रहे हैं, जिसको भी फ़ायदा मिल जाए वो फ़ायदा उठाओ, मैं तो ये बोलूँगी। तो अगर फ़ायदा होता है तो मेरे इस आंसर को ज़रा गौर से समझिएगा कि मैं इसमें क्या कहना चाह रही हूँ। Twin flame, Soulmate, Karmic, ये सब आपको असेंशन जर्नी में मिलेंगे। और एक्चुअली ट्विन फ्लेम वर्ड आप गलत यूज़ कर रहे हो, हम कहते हैं मिरर।
जो आपके मिरर होते हैं ना, वो आपको मिलते हैं। और जिस स्टेज पे आप होते हो, आपको उस टाइप का मिरर मिल सकता है। या फिर एक ही व्यक्ति आगे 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 आपके साथ साथ असेंड होता जाता है। जैसे राम सीता के साथ हुआ, जैसे शिव पार्वती के साथ हुआ, वो दोनों साथ में असेंड होते थे, फिर सेपरेट हो जाते थे, फिर असेंड होते थे। राम और सीता कैसे यूनिटी में आए थे? क्योंकि ऑब्वियसली वो विष्णु और लक्ष्मी है, उन्होंने तो वैकुंठ में मिलना ही है। विष्णु और लक्ष्मी को तो कोई अलग नहीं कर सकता और कुछ साल के लिए उन्हें धरती पे जाना है। तो लोग राम सीता की कहानी को इतना नेगेटिव लेते हैं ना, वो ये नहीं जानते कि राम और सीता कितना प्यार करते थे एक दूसरे से और इस लव को उन्होंने कितना एंजॉय किया है। ढाई आखर प्रेम के पढ़े सो पंडित होए। तो वो ये ढाई आखर प्रेम को पढ़ते थे, उन्हें पता था और प्रैक्टिकल कोर्स किया था उन्होंने, थ्योरी नहीं करी थी। जो प्रैक्टिकल कोर्स करता है ना, वही कह सकता है कि प्यार का असली मतलब क्या है। जिन्होंने एक्सपीरियंस ही नहीं किया वो तो फिर बहुत तरह तरह की बातें कर सकते हैं। So guys and girls, you can also join my Patreon channel now और उसमें आप मेंबरशिप ले सकते हैं और आपको हर महीने एक जूम क्लास मिल सकती है जो कि एक ग्रुप स्टडी होगी, कंबाइंड स्टडी होगी। वैसे तो PATREON हमें सपोर्ट करने के लिए बनाया गया है, बट फिर भी मैंने डिसाइड किया कि जो जो लोग मेरे PATREON से जुड़ेंगे, चाहे वो हिंदी बोलने वाले हों या इंग्लिश बोलने वाले हों या बाइलिंगुअल हों, उनके लिए मैं हर महीने एक सेपरेट क्लास करूँगी जिसमें हम अपने दिल की बात करेंगे। ऐसा भी नहीं कि वो चार पाँच घंटे तक चलेगी, उसका भी एक टाइम फ्रेम होगा और उन्हीं सवालों को और उन्हीं बातों को डिस्कस किया जाएगा जिससे सबका फ़ायदा हो। दूसरी बात यह है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आपको ऐसे ही अपडेट्स मिलते रहे जिससे आपको सीखने को मिले, जिससे आप आगे बढ़ सकें। और आप सवाल भी पूछ सकते हैं। हो सकता है जैसे मैंने इनका सवाल पिक किया वैसे आपका भी सवाल मैं पिक कर लूं और उस एक सवाल से बहुतों का भला हो जाए। तो बिल्कुल ऑनेस्टी के साथ सवाल पूछेगा, बिना सोचे कि कौन मुझे जज कर रहा है। इसमें किसी का नाम नहीं दिया गया। For personal sessions and therapies you can check out the description box and you can book yourself into one. Therapy लंबी होती है, बहुत इंटेंस होती है, उसमें बहुत डीप इनर वर्क होता है और personal sessions जो होते हैं वो सिंगल सेशंस होते हैं। और आप मुझे तभी लिखिएगा इसके बारे में जब आप हंड्रेड परसेंट श्योर हों। और सेकेंडली वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, अपनी ट्विन फ्लेम असेंशन जर्नी के बारे में एडवांस में मुझे नहीं बताइएगा। आप मुझे तब बताइएगा जब हमारा personal session होगा, क्योंकि हम स्टेप बाय स्टेप वर्क करते हैं और हम बहुत सारे interesting spiritual tools and method, psychological methods को यूज़ करके हम इसमें काम करते हैं, ठीक है। और एक्चुअली ये स्पिरिचुअल वर्क है, ये आध्यात्मिक वर्क है। यहाँ पे किसी गोली वोली से इलाज नहीं होता, ये किसी साइकेट्रिस्ट का ऑफिस नहीं है, ना उसका काम है। साइकेट्रिस्ट और जो साइकोलॉजिस्ट वगैरह होते हैं उनकी लिमिटेशंस होती हैं, तो वो कोई सिम्टम देखते हैं तो उसके हिसाब से आपको दवाई दे देते हैं ताकि आप थोड़ा रिलैक्स हो जाओ। लेकिन वक्त चलते उन दवाइयों की आदत हो जाती है लोगों को और फिर पीछे मुड़ना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो मैं आपको फिर मिलूंगी किसी और वीडियो में। Thank you so much for being here with me. One love and peace out and जय श्री राम।